अ से लेकर अह तक मैं एक ही अक्षर से मात्राएं आपको बताऊंगी। क अक्षर को लेकर के शब्द लिखना कैसे लिखा जाता है मैं आप सभी को समझाऊंगी। ये है अ। अ का कोई मात्रा नहीं होता है अ से, लेकिन शब्द बनता है, अ से कोई मात्रा नहीं होता है। तो मैं आप सभी को यहाँ पर लिख के बताती हूँ कि अ से कौन-कौन से शब्द बनते हैं और बिना मात्रा के शब्द कैसे लगाया जाता है। तो हम चलते हैं आगे। ये है क, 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 ल, कल, क, र, कर। ये हुआ आ। ये है आ। आ की मात्रा ऐसे डंडी लगाकर की जाती है। ये है आ की मात्रा। अब हम ये है क, क में आ की मात्रा लग गया, म, काम। ये हो गया काम। ये है क, आ की मात्रा, काल। ये है क, आ की मात्रा, का जल। तो ये तो हो गया आ की मात्रा। ये है छोटी ई की मात्रा। छोटी ई की मात्रा देखो हमेशा इधर से लगाई जाती है। ये है छोटी ई की मात्रा। अब हम आपको बता रहे हैं क में छोटी ई की मात्रा की, इसकी थोड़ा उच्चारण हम धीरे से करेंगे। ये है ल में आ की मात्रा ला, किला, की या, किया। ये है बड़ी ई की मात्रा। बड़ी ई की मात्रा हमेशा इधर से लगाई जाए, छोटी मात्रा इधर से और बड़ी ई की मात्रा हमेशा आगे से लगाई जाती है। तो ये था हमारा बड़ी ई की मात्रा। अब हमारा शब्द है, जैसे क में बड़ी की मात्रा हम आगे से ले लिए ऐसे और ल लिख दिए, तो ये हो गया कील। बड़ी की मात्रा को उच्चारण थोड़ा हम बढ़ा के बोलते हैं। यहाँ है की म त, कीमत। अब ये है छोटा उ की मात्रा। छोटा उ की मात्रा को हम हमेशा हाँ ऐसे करके नीचे से ले जाते हैं। ये है छोटा उ की मात्रा। अब ये है क, क में हमने छोटा उ की मात्रा लगा दिया तो थोड़ा ये झट से उच्चारण करेंगे। कु ल, कुल, कुल। ये है कु रा, कुशल, कुशल, कुशल। अब ये है बड़ा उ की मात्रा। ये ऐसे नीचे से लगाया जाता है, थोड़ा गोल करके नीचे से, जैसे इसको ऊपर से लगाया गया और हमने इसको थोड़ा नीचे से लगाएंगे तो बड़ा उ की उच्चारण थोड़ा ऊ होता है। तो हमने यहाँ पे क में देखो ऊपर कैसे लगाए थे और ये नीचे कैसे लगाया जा रहा है। तो कू प, ये हो गया कूप।
ये हो गया कु, प, न, कूपन कूपन। अब ये हो गया री। री की मात्रा कैसे लगाई जाती है? नीचे से ऐसे सी की तरह इसको बोलते हैं री। अब कोई भी अक्षर में जैसे अभी ऊपर देखो कैसे ऊ की मात्रा लगाया जाता था, अब री को नीचे सी की तरह लगा देंगे तो क्री पढ़ेंगे। तो अभी है कृपा, ये है क्री श क, कृषक। अब ये है ए, ए की मात्रा। अब ए को हम कैसे मात्रा लगाते हैं ऊपर ऐसे ए, इसको बोलते हैं ए। अब हम यहाँ पे क, क में के मात्रा के लगा दिया और यहाँ पे हमने लिख दिया ला, ये हो गया केला। अब यहाँ है के श व, केशव। ये है ऐ की मात्रा, ये है ऐ की मात्रा, यहाँ डबल लगता है ऐ, इसकी उच्चारण ए से डबल है तो इसको हम ऐ कहेंगे, ऐ की मात्रा। यहाँ पे है क, क में ऐ की मात्रा कै, ला, स, कैलाश। फिर क, क में ऐ की मात्रा कै, स में मात्रा सा, कैसा। तो ये हो गया, ये है ओ की मात्रा, ये ओ की मात्रा है। यहाँ एक डंडी लगा के ऊपर उसकी एक चुरकी लगा देंगे तो ये तो देखो ए ऐ, ये है ओ। ओ की मात्रा कैसे एक खड़ी पाई लगाने के बाद एक ऊपर लगाते हैं। उसके बाद हम इसको पढ़ेंगे क, क में ओ के मात्रा को, य, ल, कोयल। फिर क, क में ओ के मात्रा को, म, ल, कोमल। अब ये है औ की मात्रा, इसमें एक खड़ी पाई लगा के और दो ऊपर चिरकी लगाएंगे तो वो पढ़ेंगे कौ। अब ए, ऐ, ओ और ये है औ, तो इसके उच्चारण देखो औ हो रहा है, उच्चारण करते समय हम औ कह रहे हैं तो इसको हम मात्रा कैसे लगाएंगे? क, क में औ की मात्रा कौ, न, कौन। ये है क, क में औ की मात्रा कौ, आ, कौआ। ये है अंग की मात्रा, ये है अंग की मात्रा, इसको बिंदु लगा देते हैं ऊपर में ऐसे। तो इसको हम शब्द कैसे लिखेंगे? क, क में अंग की मात्रा कंघा, कंघा, ये है कंघा। अब हम फिर क, क में अंग की मात्रा कंग, ग, ल, कंगाल। तो ये था बच्चों हमारा अंग की मात्रा। अब हमारा है अह की मात्रा। यह अह की मात्रा दो ज़ीरो ज़ीरो लगा देते हैं तो अह की मात्रा हो जाता है। तो ये है क, ह क, ह क, ह, क, ह। तो ये था हमारा अह की मात्रा। इसको हम अ, त और ज़ीरो ज़ीरो लगा देंगे तो अतः हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का अ से अह तक का सारी मात्राएँ। और मैंने एक लिखा है पुनः, तो कह, अतः, पुनः। और भी बहुत सारे शब्द इसके होते हैं। अह का ज़्यादातर ये संस्कृत में प्रयुक्त होता है तो इसे हम अह बोलते हैं।